नमस्कार साथियों आप देख रहा हैं निऊश टुडे दोस्तो सरकारी करमचारी समचार से हम आपको जानकारी देने वाले हैं करमचारी के कानून की करमचारी जब आप बनते हैं तो संभीदान में आपके लिए जो इस्तापित विदी है उसमें क्या नियम दी गए हैं आपको पता होना चाहिए आप देश में किसी वी राज में किसी वी वाग में करमचारी हैं सरकारी हैं तो आपको ये ख़वर पूरी देखनी चाहिए क्या करमचारियों के बेतनमान या पेसकेल में किसी भी परकार की घटोती या कटोती की जा सकती है देश के सभी करमचारी समझें अपना कानून तो चलिए जान लेते हैं लाट शिगो तो दोस्तों बेतनमान या पेसकेल में किसी भी परकार की कमी या कटोती या घठोती सम्मधत करमचारी को युकती युक्ते सुनवाई का अफसर परदान किये विनार नहीं की जा सकती है लेकिन जादतर मामलों में अधिकारी धाले से ऐसा करते हैं क्योंकि बो जानते हैं कि उनका अधिनस्त करमचारी उसके कानूनी अधिकारों के पृति सतर्क नहीं है इस्तापित कानून या विधी के अनुसार सेवा लाबों की बापसी या परिवर्तन या बेतनमान गठाए जाने जैसे विप्रीत प्रभाव डालने वाली कारवाई संबंदित को सुनवाई का अफसर प्रदान किये विना नहीं की जानी चाहिए सक्षम अधिकारी द्वारा किसी बेतनमान की पुष्टी के पश्चात करमचारी उक्त बेतनमान का पात्र हो जाता है उप्रोक्त परिस्तियों में बेतनमान का घठाया जाना विदी वरुद एवं संबीदान के अनुच्छे 311 एवं प्राकर्तिक नयायके सिद्दान का उलंगन माना जाएगा दूसरे सब्दों में करमचारी का पक्च सुने बिना उक्त कारवाई पूर्ता अवैद होती है तो दोस्तो करमचारी क्यों भी संबीदान में कुछ अधिकार मिले हैं तो उनका उप्यो करमचारी अपने बचाब में कर सकते हैं तो जानकारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूबता हैं आपको लाइक करें आगे आगे आपको इसी करमचर जगत सिक्षेज़त की लेटेस्ट अपडेट जानकारी मिलती रहें इसलिए आप चैनल पर बने रहें सब्सक्राइब और बैल के आइकन को प्रेसर के वीडियो देखन आपका धन्यवाद